अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स आज हम लोग यूनिट वन में exercise 1.2 का लास्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हमें कहा गया है verify that if matrix is this and B matrix is this then हमने फाइंड आउट क्या करना है, हमें प्रूफ क्या चीज़ करनी है कि अगर हम ए मैट ए मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकाल के उसका अगेन ट्रांसपोज निकालें तो फिर क्या वो इक्वल होती है ए के कि नहीं? तो चलें इसे चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी ए मैट्रिक्स लिखते हैं यहाँ पे, जो है वन ज़ीरो टू वन ठीक है? अब हम क्या करते हैं? अब हम देखते हैं इसका ट्रांसपोज कैसे निकलेगा। ठीक है? तो ए का ट्रांसपोज कैसे निकलेगा? लास्ट अगर आपने वीडियो देखी होगी तो मैंने आपको समझाया था कि जब हम ट्रांसपोज निकालने लगते हैं तो हम कॉलम्स को रोज में चेंज कर देते हैं और अगर रोज होंगी तो उन्हें हम कॉलम में कर देंगे। ठीक है? तो ये देखिए, ये अगर हमारे पास वन टू रो है तो ये कॉलम में चेंज हो जाएगा और ये ज़ीरो वन भी हमारी कॉलम की फॉर्म में आ जाएगा। ठीक है? इस तरह हमारा ये ए ट्रांसपोज निकल आया। अब हमने अगेन इसका ट्रांसपोज निकालना है, ठीक है? तो हम इसे किस तरह लिखेंगे? ए का ट्रांसपोज देन अगेन ट्रांसपोज तो फिर वो क्या होगा हमारा? देखिए, जब हम उसका डबल दफ़ा हम ट्रांसपोज निकालेंगे तो वो हमारा, ये देखिए, रो को हम कॉलम बना लेते हैं, वन ज़ीरो टू वन में चेंज कर देते हैं। देखिए, ये उसी फॉर्म में आ गया जो कि हमारे पास ओरिजिनल फॉर्म थी, यानी ए मैट्रिक्स की। तो ए को अगर हम डबल ट्रांसपोज करेंगे तो वो हमारा ए के इक्वल आ जाएगा। लिखेंगे एंड में हम ये लिखेंगे कि hence it is proved that A transpose का transpose is equals to A ठीक हो गया? अब हम लोग इसका बी पार्ट सॉल्व करते हैं सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें बी मैट्रिक्स को देखिए, हमें क्या दी गई है? इसमें हमें बी मैट्रिक्स दी गई है वन टू वन ज़ीरो। ये है हमारे पास बी मैट्रिक्स। ठीक है, अब हम इसका ट्रांसपोज निकालने लगे हैं। तो देखिए बी का ट्रांसपोज क्या निकलेगा? बी का ट्रांसपोज वन वन जो है वो हमारी किस फॉर्म में देखिए रो की फॉर्म में है ना, इसे हमने कॉलम की फॉर्म में चेंज कर देना है। तो ये इस तरीके से आ जाएगा हमारा मैट्रिक्स।
ठीक है, यानी रोज हमने कॉलम में चेंज कर दी तो ये बी में हमारा ट्रांसपोज निकल आया। अब हमने बी ट्रांसपोज का अगेन ट्रांसपोज निकालना है, ठीक है, और हमने चेक करना है कि whether it is equals to B और नॉट। तो हमने जब इसका अगेन ट्रांसपोज निकाला तो ये हमारे पास इस फॉर्म में आ जाएगी। हमने रोज को अगेन कॉलम में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। अब आप देखिए जो हमारे पास बी की बी मैट्रिक्स था, ठीक है, वही हमारा बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज निकला है, ठीक है। तो एंड में हम क्या लिखेंगे, देखिए एंड में हम लिखेंगे hence it is proved that B transpose का transpose is equals to B, ठीक है। इसके साथ हमारा ये क्वेश्चन खत्म हो गया है और हमारी एक्सरसाइज भी खत्म हो गई है। नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ आपसे दोबारा मिलती हूँ in another video. Till then take care of yourself. अल्लाह हाफिज़।